हम तुम्हें आपके बंटे जगरिया का वापया कुझा से हैं, इस वाकर में हमने उनके ओपर रह्मत नादिल खरभाई आजी बात की तुने पर बढ़ दिगा, इसका बेटा जवानी नखत हो जा, उस पर वाण सी रह्मत का अगर उब व बेटे का फदू को अगर किरिया का अब बद रहा है, तो बात की लिगाओं के सांज में बेटे का फद्ट स्बाद के लिए का है वय अख्मत संवत होता है अगर किरिया होता है में इस अबब बस रहा है तो बेटे काखा यह बाद के लिए क्या है? रहमत वैसे ही अगर अली के नाम से तराया आता रहा है तो यह डर है उसकी रहमत जिसके दिल में अली काफ़ उपो वो रहमत जो पुदा के दाएने ने और जो अली के नाम से बिखव हो जाता है वो खुदा की अधाब मिग्रस्ता हो जाने वादा यानि रसूल देखी रह्मत को जो आलमीन के लिए रह्मत मुतलफा है वो रसूल उसे अली के नाम बद्दराने वाला बनाया तदेखों खबर्दार कर दीजे कि भाई जो बात हो जाए वो जाए वहां देखने के जो भी है लेकिन अली के नाम बद्द कोई मुतमईन न हो जाए यारतू रह्मत कोई बेपा उपन हो जाए भाई है ना तो भाई इसने क्या आप रसूल है अधाब आएगा अधाब आएगा नहीं नहीं आप रहें बठेगे आजाब के वाईगा तो सबने देखाए में अधाब देखार हो जाए बात कि हारें दोरा ने रागा अब फिर वही बाच पे मलफाजर से बाच वनीर के मजा अगर ये सकती अधाब आजा तो क्या उमीद तब है उमीद ये चल रही थी कि जवाब आएगा फिर से वही आप रहमत में अधाब कैसे आएगा लेकिन उसने रिखांगे ये बात नहीं हुई रिसालत के इतिराज पर तोहीर के इतिराज पर रहमत करेंगर खुदाने बुंजाएदे कि अधिर में अधाब पर रहमत की बाच पर यह दाब आगया कर रह्मत तो खड़ी हुई इसी फिरता क्यों आया का वो इसी जितों कि किसी रह्मत को अमने पुर्माज के पासे डराने वाला बनाया है का हमने उस रह्मत को इस पुर्माज के खासे डराने वाला बनाया है यानि किसना ज्यादा वो सीरियस है वह अली का नाम है इन्सान को गुनागार होना और है नामे अली में पेतकल्ण होना और है आमार को गुनाह होते है नाहो की मकड़त होती है तोहीर की कुस्तापरी की मकड़त दें तो खुनागार होता है तो आपकर लें लेकि कुनागार था है यह तो बेतकल्लूप हो रहा है सौहीद से विपरवा हो रहा है हमने रहमत को इसके लिए नजीर बना दिया जिसके दामन के साहे के पूरी मखलू रोजन मैशर मुत्माइप रहने वादिया उसी लामन के साहे को हमने गराने वाला मना दिया फुर्वाद के पासे पुर्वाद के खादिर हमने यासीन उताखा को या र्योगर रसूल का आक आखे, आखे रिखा, प्रवाज्य वहा लों हो इलम तब अल, हमने खुमिलैला इला कलिलमा वाले को इलम तब अल्म किसे का आखना आखे वैसा मत नउठा आखे, आराम कीजे यह जपते परवर्ड़िका लियाने लेकिन वो जब तक उसे इलम तब हल हमने फुरान की वज़े से का इसे कब उनका पात वाजे रहें ये दरने की जगाएं ये जान दरने की जाएं तो इंसान अगर अपने इस जगी में गुनागार हो तो आयते हैं आजी से अंपार है मैं देखें कोई बदिमीयंती से काम करें तो इससा क्या है देखें लेकिन एक अधीर अमाँ को सुनाएं देखें लेकिन वही उसी आयती तरह कोई पाइदा नहीं उठापता है ना पुरान पुरान में का कुलिया इवादी अल्लवी नासरा अल्हां कुस्नी बलाता हैं तो में राहन देखें इनल्लाह यख़रु अल्वा ज्यमीया इननुग गफुरु रर्भी मेरे अभी बाते देखें के जिसमें इस्राव के साथ गुनाएं जरूरत अगरे एक गुनाएं की थी तो वहां दल किये रहे हैं शुकर किये अल्हा ना किये दिन में किये राज में किये बहराल गुनाएं होते बही हुए इसरा आपके तासे से अब उसे करें रहमते हैं खुदा से मायूँ नहों लाततन मिर्द्ध मतिर्वाइं अल्ला किरें अपके ते मायूँ नहों इननल्ह यख्विरू सुनु वजदीं अल्ला उसके तमान गुना कुदा कुदा बेश्यक। अब माव कर दिने की बादुस्ते की सब माव करें के। अली ने बगारा हूँ कैसे माव करें के। और यू आप शुग या अर्विदा। ऐबोट गुनाहों को माव करने पर चल्दी रादी हो जाता है। यानि अगर आपने का माव कर दे परवर्दिकार तो वो एक घंटा सोच करता ठीक है माव कर आई सब्सक्राइब। रख कहते हैं हवा की तेजी को इसे जनरली इसे पजर के मौटे पर इस्थे पार किया जाता है। क्योंकि इस असुबह की हवा आउटी तो एक्दम से कही वायग बजाए है। क्योंकि बहुत तेज करती है। मौन एक वहती सुरहत कहता अपने बजम के कुना होगो माब करते के सब कुना होगो माब करेगा यह से कहा। परला के लिए भुपने पर मांकर दिगाई आजीचा नहीं हो तो बद्वा के लिए पितनी आजानी होगी पृच्ट ना पड़ा बसने वाला परोट दिला तो ये क्या आज़ता है हमारी रह्मत वनुद को हमने आलमी के लिए रह्मत बना गर बेजाई दे कोई है रह्मत पैकर है हमारी रह्मत का उस से पैकर रह्मत दे तोहीद को हमने पुर्खान के खासे डराने वाला बद्विया यहीं इन्सान वो ये चाहिए कि वो बेखौफ ना होए खताकार होना हो रहा है फिर खौफ ना हो रहा है पुर्खान के मामले में उसने बेज़कर दुखी को बढ़ा सही दिया रह्मत का हम अपनी रह्मत को खिताब कर रहे हैं दिल्लम्द अखल तुम्हारे इस पैकी नहीं करें कि यहां करें उस्ते कहा है इसलम्द अखल अगर वह मामला अगर तुम्हें से बात नहीं करें बहराल देगें मत्वेश है कि अगर अजबत मजलिस को लेकर अज़ादारी को लेकर जिस भी चीज़ को आपके हम अगर बेख़ौफ होने लगें तो हम उस कुरहन की नदारत के दज में आगए अगर में बैटकर कोई अपने घर में बैटका हुआ है जिसे मजलिस नहीं वो बच जाएगा वनिजबत उसके जो मजलिस में आया था और उसके बुर्मन कफ़े आपके यह बशर की जहादत से भूल से लजी चुक वो अलग है तो जानगूज कर रहा है वो कौन है वो पुर्मान की इस नजीर की दिल्जद में आगए अगर पुर्मान की तेकमत पे इस इबादत की ज़िए इस दोरा था इबादत अंजाम न देखामोना है इबादत बेखौफ हो जाना यह उन नजीर की दज़ब्याना है आपकर साथ में आ महोझ के साथ में इसमार आपने सर्हक और भाद आरद नहीं बढ़ना हो रहं है वह नमा म decisive प crater के अमत कर आद किया आपकर जातें कि आपकर तेकित अ out कौश कर ना में कोज पmeyeकलने वाले कर अभी थोड़ दिया कुरान बंधिर relevant किया स्थमौumerद पस्त आद। नहीं परनेंगी बात नहीं हes Mini कुझतिए , लोकि दूने पुरान के साथ िした हुए यहा है तो आपको अरब में बहुत जादाा वाम है तो किया ञदर कर बहुता है लूड़ा होनों है palavraत्कादा कि बहुत हुँन जा हुए ? बिजियान इबादत के साथ बजते हो लो तो ये सबब है वो जो जहनम में लिए जाये है जो कि खताकार को ममाथ करता है लेकिन बेवकॉफ को जो उसके नाम से बेवकॉफ हो जाए ज़नि जब वो अबने साथ का ज़स्पा सिखांजे लगता है ज़स्पा होता है ज़स्पा होता है मतूर है कहावज ले इंगिश्में भी यूटूब अकरा बुकान का रहे है के मौफ में ज्यादा अपना मौफ कियाने का इताफ होता है मौत में उतना डर नहीं होता, जितना डर उपुत्वफ होता है जो हमें बढ़ाता है कि मौत आ रही है तो मौत की आमद में अल्लाव ने वो दबडबा रखा, वो व्यकार रखा बिल्गुल चोटी चीज़ है, मौत उसके वदब क्या है, लेकिन जब आ रही होती है किसी पर जिनके चीज़े उपर शिर्दत से अगरें, तंगीर से आ, मौमिन की मौत की काफियर नहीं, मुनाफियर की काफिर की मौत, जो मगरूर जिंदे की गुदार रहें से, अपने आप वो मौत से पहले मांदिया, वो पाउप वता है, तो पुदार रहें जब वो ऐसा दिखाने पर आजाएगा, तो पर इंसान का उसके ताम में रखानी का होगा, इसी जिए परिष्टों में मलभ बिल्मौत से सब रखने, हालांके मलभ बिल्मौत मौमिन है, इसी जो वोई द पर बीच में, इमान की सदर से बलच होकर निकलना होगा उसे, चप्रय और यखीन की मंदिर पर जाएगा, बहुत दुनिया से बेलो होना होगा उसे बहुत जाना, सब जाकर मलभ बुल्मौत से गुर्पियों, वर्टा कितने ही सीदे आजमी को अगर पता चल जाएगे मलभ पर बुल्मौत आरहे हैं, तो भी मुष्ट में खुद आया है, इसमें क्या रही है? लेकिन उसे बजन महीं आता हुद खाया है, परिष्टे दूसरे परिष्टे मलभ बुल्मौत जबके खुष्की आई थे, ना कुष करने वाले, लेकिन वोगखा आया है मलभ बुल्मौत वो दबदगा चल रहा है मलभ बुल्मौत, खुद आवंसे आदम ने वजूद में दी कर्थिया, नहीं कर रहा है, लेकिन उसकी शान और चौकत के अलद अलद पहलो ही है, वो देता है किसी में ये खुब अताज़ी देता है, वजूद में कैवियत उसने थी, कि अगर वो ही होता है, वो बुज़ख रहा है, मेसूद अहीं है। वाह ह façon है! अगर वुद कर लो कर लेकिन शेट में में करता है ऑन्हादूब अगर वो दी के वहसा है, उसके मुतालिए हो, पहो बद आखका है, अगर वेसुद में और अखका है. तो अप्रिजब से इंसाम को जटका में पूस होता है तो कह दिया नजर पर हमारे नाम पर उनकी नजर पढ़ी और यहां रूम है तूर कर रही है कि वह देखा आ रहा है अलांके फिवार नहीं आजए रखार थाल्ला ने दिया मौझूद में ने आप देखें शेहर के वजूद में रूब यहां क्या करें हैं इसमें कुछ भी नहीं करा है के था हुए हाँ वो खरीब आदे नहीं देता हूं कि वह नहीं कर रहे हैं यानि वजूबूद का अतर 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 जैसे श्रमीन के बिताल से अगर आपके तो अर्थ में अल्लाव ने एक मैगनेटिक फिल्ड रही है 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 ना आप पसाते हैं है यह किट्नी जैसे होती है हमारी बैसे शेटी मैगनेटिक फिल्ड तो अगर सूर्ज में कोई धमा का हो ओपर कुछ भी ओपर से यह जीर गुजर रही हो तो वो उसकी तिर्सागा रौशनी को बहुत जादा सा इंसानियत पाउस को तबाह कर देगी कि वह दमा कर जब वहां से यहां तका सा है जमी पर हिर जाती है नो बताथि तो अल्लाटिक फिल्ड बनाती है जिसकी वजह से वो रास्ते को फोड़ कर तला जाता है आज मैं कई हादिसे रोज होते रहे हैं है अगर मैंनेटिक फिल्ड हटाणी तो वो आत्मान के हाद जैते कहाता कमीट पर होगा तो उस सारे लोग पर जाए और वो जैते और आतान मिशाल अगर आप देखें तो यूवी रेस जो होते हैं तुरल जो स्किन पर पढ़ जाए तो क्या सर हो जाए लेकिन उस दो लेयर बना दिया तो वो वहीं ख्यंद जाते हैं रूप जाते हैं सिर्फ जूप आती ही लीचे हम उस दूप से खुछ होते हैं अच्पर यार्टी सर्जमीन के वपर उसमें कुछ फुराब पढ़ रहे तो आप देखें मां पर कोई खुप नहीं निकलता क्योंके कैंसर हो जाता है अब ही का है कब हुजोन पढ़ गरा स सूरज की वो जहनी किरत जमीर पर आ देखें तो यह सारा विजाम अल्लाह ने रखा जमीन अलग जमीन के अतराफ का माहोर साथ उस माहोर की वज़े से वो चीज़ें यहां आ नहीं है यह जमीन है छोटी सी सूरफ के सामने उसके बावजूद में उसका एक रोग है जिसकी के वज़ें ईए यहां नहीं पहुंच रही है कि अनुहां करके इसका यहां थीका अनुर्ज़न कर तो इसके आगा उसका रोग जेयं है जब यहां थिन दूर दmm horse उसका रोब आ रहा है नहीं का वजवार नहीं करते हैं वजूर है उसका रोब होता है बैठाओ वाए अपनी कुछा में कोई फरीप नहीं जाएगा तुके वजूर का रोब है वैसे ही कई रोबों का तथकिरा दिया एक रोब का दिकराओ आपको अधीस मिलेगा कि एक दिन वो होगा कि जिस दिन जब हिजाब को उठाया जाएगा बर्जे के पीछे से कोई निकल कर आएगा तो उसके आने से चालीस दिन आगे उससा रोब चब रहा हो ऑयाली आज़ी आज़ी ने रही नली मेरे महमरी वरिमत एहुचत ला काइन आले मोहमद पुलंतर समाथ उसके आने से 40 दिस पहले से दुनिया को ऐसा लाठाना शुरू हो जाएका कोई आ रहा है उस से 40 रोज आके उसका रोभ चल रहा होगा वे मुझूद इस विजूद का रोभ होता है कोई वुझूद आ रहा है तो उसके सालो 14 million और अगैर कोई वजूद इस मकाम पर है बैठा हुआ तो उसके साथ उसका वजूद रोभ होता है। इस मौके पर लोग दूर बाक्त रहें कि वहाने से पहले चले जाए। और दूसरे मौके पर उसके परीफ नहीं आदे का मां कौन जाए मां उसका रोभ भी बैठा हुआ। बहुत है। बहुत सही परवट दिगाना रहा है। इसके पठीके चली आजाए हम आपको अपनी महफिल में बुला रहे हैं। तो समीर के मां उसके जूटना जब समीर चाते गए। तो उसके रोभ का असर इतना बढ़ता गया। कि को आपको जिम्रीयों ने हाँ जोड़ दिये। का आपको अकिले जाना है या रसुल आल्लाह। अगर इस रोभ के तायरे में नाकिल हो जाओ। आपको जोड़ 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 जोड आने से पहले समझ में आता है, हाँ कोई आ रहा है तो खुदावन्य आलब मौज से पहले उसके दवजबे से लोगों को पना कर देखा जो यहां बेतकल लोगों रहे थे तो देखें यह तारीष है दो की हमने पुर्छान दिये फिर तो अधुरा रहे गया शाला फिर कल आप इसे शाहिए आगे बढ़ा से क्योंकि जो मदमून हमने हैं तो चाहिए वो थोड़ा का मिजाज के इसे बास हैं दमाने का जो मिजाज है मदमून हुए इसे बास है अब मदमून आएगा तो दमाना के पिरास है तो लेहागा हम अभी कश्पकश्ट मेरे जो छेड़े जाना से तो यह दिन पुरकात का एक और रहने आए इसाला सन चिकते और आगे बढ़ा है लेकिन कमस्तों है यह दो दो रवे लौश यह भी साजी यहां हमारे चाहर में मन्सूब है किसी से मन्सूब है किसी आइसे से मन्सूब कि उसका रोप भी बहुत मश्रूब है अधिसके साथ मन्सूब दिल आलमीन के नवासे ने बताया नवीर कैसा होता है वह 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 अधिक कि बहुत रोप मलकुलमात और आए आमत पर रोप जनी पलक कही पखशकेता कोई नहीं जबान से एक लब नहीं ही काल सकता कावज में आपको मिले ला कहते हैं सांस से ठमी होगी सांस सांस ठमी होगी रहती बगएर इसने सुलाइमान सांस नहीं लेता था अब अच्छा की इजाज़त हो तो सांस ले सुलाइमान को वेखार का दब दब वो ही हुकुमत था इतने बड़े वजीर उसके साहिव में खड़े होगी आवाज नहीं आती सांस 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 इतने बड़े वेखार और दब दबे वाले को लेखार इजन के बगएर आना नहीं कोई सब्सक्राइब अपनी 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 जगा का मुई बेटे हैं जिस एक आ गया वाज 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 हमें ना वाज के लगी एक इजाज़त हो तो बैट जाओ आपगी न हर्फ सारी को टो रहे हैं आपके जार्वा सब्सक्राइबन कहां नहीं हर वारा अधिज्वी और दवार पिरो की का वेखार है इतना जाना रोब गजबदवा मलबकुल माजका कै एक लिएक लम ए पूरी दुनिया में बैला हुआ हुआ हुआहा हुआ खुदावन्द आल्ड ने जिश्क एक लिए जब कहां यहां इस वह निकालनी है तुझे हूँ तुन जगे बदलती है ना मखबलता ने एक साथ लाख मकामा को मुझूद अपने रोख और दबदबे को हर मकाम पर दिखाता रहता जिद्री खुवत और ताकत और रुख और दबदबे वाला अशूर के रोज तुर्पेखार के ताम आमने हाथ जोड़े होे पड़ा हुआ था जुपेखार के सामने हाथ जोड़े हो पड़ा हुआ था और कहरा था एए बुल्कता, थोड़ा आहिस्ता चल आण चांने आण चांगे में आण आण दिल्वाला नमी मॉला नमी मॉले खुदा मॉला। तुत औरकार के निकल जा रही है, रूखकर्ण करने में मुझे परिटानी हो रही है, आइक रूखकर्ण करूँ उसे महां पहुंचाओं, इसके पिखाने तब इस ले जाओं, फिर आओं फिर इसे ले जाओं का ये सारी तेरी रफ़दार, उसे मौका नहीं दे रही, कि में एक के बाद एक रुख अफ करते हुए जाओं जो फ़करते हुए जाओं एक मरत वाद जब ये मिन्द और प्री मलकुलमौश ने दुल्ख़ार से तो एक मरत दुल्ख़ार में और से मलकुलमौश को देखा अब जब मलकुल मौत ने ये देखा कि दुल्सकार मुझे देख रही है तो मलकुल मौत में वो महसूस किया जो को इसान मलकुल मौत को देखकर में महसूस नहीं करता का तो ऐसी निगाहों से मुझे क्यों देख रही है जबके दोनों का काम है मौत देना मलकुल मौत भी मौत देता है तुल्सकार भी मौत देती है ये दोनों मौत देने वाले दूसरे के सामने आ गए लेकिन दोनों की मौत में बड़ा भर्प है कि मलकुल मौत जितनों को मौत देता है उसके से कई ऐसे हैं जो जन्नक में भी दले जाते हैं लेकिन अब दुल्सकार किसी को मौत देते उसे जन्नक की पूब ही रफीर नहीं होती जो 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 आगे आइसा चली आपर आपके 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 इजालत नहीं देखा तो खामुशी पहले दुल्मौत जवां का मुत दिर्खा अतुल्ठकार में तेका, तेरी रवतार हो, तेरी तेजी, तेरा मुझदार, दबदबा हो, व्क हुआ चला गया न फुल आप जे उरू लेजा गर सब करना है और तुझ जो ते मंदिल पर लेजाना है, और इज है अलम में ओन कि इस अलम में तेजी का शिकार करना जबके तु मेरी अफ्तार को गौश्ते देख कि मैं चलते चलते सामने आने वाले की सतर नसलों को देख रही हूं जबके तु मेरी अफ्तार यू तेजी से दुदर नहीं लेकिन तु मेरी तु मेरी तेज रवतारी थी पलक्ठा पकते में उदर पलक्ठा पकने में उदर इज़ाज कहां है ऐसे तो आप क्या करें ठाहाएं बता लोग अल्वाइड कि दर उता है का लश्करयद है अप्र पर फोड़ा घुंड रहा है रहा है आप जाल सामने रखें कर बीच्छ बलट जाएं साय में उपाएं देखें बता अप्रांस आरही है मौन कितनी तेजी से बहीं आती ही तक सदूर कई किदर कैसे कुछ पस्पच में नहीं आ रहा है रहा ह। अभीवी कुई, तु देखे क्या हो है? उनों लिखा बिश्बिश गई तफों बतफे वे जहां चली माज शुरू हुई जहां ते बिच बिच गई तक्र बसब में और जहां चली चंकी सो उस तरब इनराई वहा चली दोनों तरब की बाश बुकारी कहां चली उसने कहा इदर वो बुकाराई यहां चली मूं किक तरब नचे अचनों को जबर सती तरकिर रहेते और सतनों को सबसेखिए और हाँ चलवार तब कहा है अब भलाई इंसान किया भी नहीं देख तक दिया कि बिजली कहा है तो यह समय बनी है। लेकिस बुलत्रार के इस हमें उत्रवतार में सात्ता चरीव बुल्जणा उता। कि जहांट इसका सरकटना है वुफिहार करेंगी। लेकिस बुल्पिफार की उत्धार से पहले बुल्जणा के पड़ा पहुंच जाते हैं। वही एक मंजर था अकेला, वही उनकी नचीब वो मुखदर के क्या करने जिन्हों ने वो देखा है, एक मंजर अभी है बाकी आने वाला, अगर हमारे मुखदर रहे जाएंगे उस नचीब बलंदी के, तो हम वो मंजर देएंगे, क्या प्यामत का ताल बेल था, क्या प्यामत का, गला काटने वारी गुलगखा, जालिक तक पहुचने वाला गुलगणा, हतल का इरादा किये हुए हुथा है, नहीं नहीं तौज़ नहीं, मिजाज हुथा हैं में, इराद ए खतल किई नहीं आता, तामेर मखलूम का पिजाज नहीं होता जिसमें किसी के खदल का इरा नहाए वो रह्मत होता है सरा पापे तरे रह्मत लेकिन गोव महतर उस वक्त नदीर में तफदील हो जाता है जब कुर्मान की बहतानी होता है लेकिन या रह्मत नदीर में बदली के उस बुर्काण की वाजथे लेकिन प्रकाण की फाचिर प्रत्रय तरह आपंधियर कर दिया जब है रफटार की बजली के तरह से विसाले ौधिय। उसकी रफ्तार की लोगोने। जमीन पे आप देगेंगे अगर तो जानबर है ना एक तो गोड़ें की रफ्तार बहुत है। 50 km, 7 km, 70 km अगर आठीज भी दोड़ पार गोड़ें। यानि अगर उसकी रफ्तार में क्यों समिदे नहीं हो। जिस्मानियत को जीने नहीं देखा तो वो रफ्तार की पदर नहीं करता। जो एक फोटी मख्रूपती तेली से भाग नहीं समिद में आएका। गोड़े को आप देखें। वो गुवत को साहर, वो जिस्मानियत वो बदर उसकी रफ्तार। क्या यहां नहीं तेल को जोरते हुए निकर जाया अगर तो सामने में अगर वो राजायेगा तो वैसे लोगों को मौत देखें। क्या वाज है? सम्तार। मितालिय नादी तो जमीन पर है चार पैरों मालू में जिमने कावचीता 120 किलो मिटर पर आथ 130 किलो मिटर पर आथ जंगल में आफरिका के आप अगर जाना हो कर भी जिपना ना हो यदिदों में बताते हैं जब शिकार के लिए दोड़ता है यूं मालूम होता है जाय से बन्दों से गोली निकते है यूं गोसा है रफ्तार को आपों से तांती देखकर उसकी रफ्तार के हैधर में बढ़ जाना उस रफ्तार मैं भजली की रफ्तार मैं, कुटके हमें operational के थान में सितारगे हमें हमें कभी किता है पुल्मुमी वगरां उने देखते रहें तो वो तैर करते हैं, इसे सालों की साय का भे ये गिरा, ये यहाँ जा रहा है, इस यह होगा, इस यह होगा, इस यह होगा, इस यह उसलता रहता है तो वो क्या उन्हीं 70 km, 100 km पर सकंड एक सकंड में दो बार मौला ली जाके आजाएगे, एक सकंड पुड़ा नहीं होगा इस यह इसला नहीं होगी रुक्तार से, अजब अजब मिता रहें, वह रुक्तार से तो जुल जना, समजबेगी नहीं आता का, एक ठेरा हुआ कंसा निकला कंसा और जाकर ठेरा कहां पे, बहुत उसी खाजियते हैं बच्पन से रिष्टा रुड़ा हुआता होता है, उसके बिज़ार को बैच आता उसके अधर उसके नहीं तक वाद रुसेज़ात हैं कर्भला के मैम्दा शूर के रुज, एक नजर उसकी हउसायत की आँपोष होती थी और दोसरी ददर उस पर सिसे हुसाइम देख रहे होते हैं हुसाइम को बात बोण कर उसे ले जाने की जर्मत नहीं पढ़ी थी कि इसे पत्ल करना है यहां हुसाइम की ददर किसी पठेरी समझ लीजे कि या तो बुर्जणा के ताज के नीचे आया या बुर्जणा की तेरस के नीचे आया एक सगेंड नगर किसी को देखना अगर नगर अटा नीचे में तो पत्मों गया ऐसी अजब बेज़ अफ्साइब से लिकल जाता है क्या क्या उस्ती मिसाले बादी गई कुछ अल्वाज नहीं हो उसकी तो भी साम में लिया हो तो कोई मुझे है क्या पैए कुछ आत्रीक लिगन फिर भी कहा यही कहने की खादियत होगी तो उसके बारे में नहीं कहा जा सकता उनके बारे में पहले कहिए, फिर ये नतीजा होगा आपके नहीं नहीं कह सकते, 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 भावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा कि जाना है खिर और चुसक्ति आप जो रहे हैं उसकी तो पीफ मित तुम्हारी तो पिर जहन है खाई जो रहा है नहीं कहा जाता है कि ईशना तो कहो आपकति दिया है कि एस जो उससे कहा कि पहम जाओ तो बहुत थो एक सिर्फ पर शुथ कि जंगो जिदाल की जंगो जिदाल की तश्वीर बन चुकी थी अली के जलाल जी वो आओ जाओ अश्वब जर्वं खिताल की वोड़े को कहते हैं जाओ जाओ अश्वब जर्वं खिताल की रौना जो ये परा तो वो सफाय माल थी उन हुबली यंकडियों के इशारे वजब के थे चल फिर की खहर की तो तरारे वजब के थे रहत में यजजातार थे सब्शाम औरून के घर्टी थी बर्त ग्रग खड़ंचून के भूती थी बर्त ग्रग खड़ंचून के सायर उसकी देटे थे शिनासान अजूं के सायर उसकी देशे शिनासान अजूं के एलता था उस हजूं में क्या ढूम जूम के हैरा तीया हगोष थे चीते खमोष थे चेरों में जान थी न चकारों में होश थे जब कर इधर उड़ा उधर उत्रा वो जा पड़ा निकला इधर को को से वो पंटा ये आ पड़ा जब उन परन में साय आई बुल पे दोता पड़ा समझा ये ताजी आना ये मोजे हवा पड़ा सस्मा जो बाग का था हरे नाग हो गया आँखे मुबलकडी ये बिजा जाग हो गया खुश पुमो खुश पुरामो खुश अन्दामो खुश लगा खुश रूबो खुश चमालो अदा फह्मो तेर का जाना ओ शौकिछ चश्मो सहीदो खुश इस्तका गुलगो खुश तेज़ो खुश तमनगो खुश तुर्क पांग गांदी था सरवाज था आली दमाग था गोया हवा के दोश पा एक जिन्दा बाग था जाला कियां भी सलवाख बाबा सेन अझा के लिए था स्वेह जिन्दा गांदी था लिए भी चालागिया भी रोग भी गुर्बन भी जंग भी चालादूई बुरा की गुल्दूल का जंग भी परमे अतर भी पहरे वेवा में नहंग भी थोड़ा भी शेर नर भी धरन भी बलंग भी है आप का मिज़ाज तो सुर्छ हवा की है अज़ाज इतने जब माय कुदर एक खुदा की है वो साथ और वो दीन मुरस्ता की दे बुज़ाए वो ताथ और वो दीन मुरस्ता की दे बुज़ाए उसमें, हवा में अर्द तमादा सा फर्फबै, Bluetooth कलवी से सर की साफ हयां तरफरे derrière सीने में बिल्खवी था कह सुच्ट पार होता है बीने में बिल्खवी था कि हमुश्ट पर हुता है दावा ये था बुरा की तोखीर पाये हो दावा ये था बुरा की तोखीर पाये हो ना जिस पहे कि अप्दार इमामत उठाये हो दावा ये था बुरा की तोखीर पाये हो ना जिस पहे पार इमामत उठाये हो अल्ला है जात ओवारी में जात ऑवारी में जात ऑवारी में लाए तो आज... देखिये... कुस्ता नाम जिन्से जोड़ गया? वैपर इच्छ क्त्मि को नहीं हो नहीं हो? तो ता पर्षाय कुस्ता इ bên जुड़ गया कूस्ता बर्रके तो? वाँवाँवाँव, डान लेक्राज नहीं हो नहीं जो यह दो. ताम ने खेमै। यानि ये मतायवे स्यदा करिया अप्तब कर दो पहली तारी जब चलता हुगा अधर है इसको शेफ कहुगा है जब भी इबात आएगी कि भी उसी हुसाइन पर हो दिन पर आया था कि कर्बला की दमीन पर गिठे तो हमेशा जहनिया बोड़ जाता है कि जो सवार हो रतूल के दो इस खाफ उसके लिए खाफ पर गिर जाना इतनी बड़ी खुशी है तो इस तबक से उनने लिखा आए राकिबे दोशे शाहिल लौला आए राकिबे दोशे शाहिल लौला बारिज्जों वेखार वाहुसाइला खाहर तेरी खाहर तेरी अन्जुमन में जाए बेटी तेरी और तमा ते खाए बेटा तेरा खेंचे ऐशे बाफ तो की में हार वाहुसाइना आए राकिबे दोशे शाहिल लौला पाइज्जों वेखार वाहुसाइना यह बात वो रही थी कि वो खाएरा पहुंचा उन्हें ने कहा बाद दूरु दूरु दूर्साला आप यह तोफ़ा उन्होंने का या रसुर्स ना हम आ रहे थे मिस्र की पहाड़ियों के दर्मयान से बाहर आया जसने साले के उटनी आई थी तब से लेकर यह अब तक बहुत अजीव अजीव कैसियतों का इभार करता है कि पहली बात भी है कि यह किसी को अपने ऊपर बैट में नहीं देता है जब भी कोई बैटने की कोशिश करता है तो वो भट जाता है उदे बैटने नहीं देता और इतना अर्सा हो गया पुरा कफर तरह करके हम आए पहाड से निकला है हम देख रहे हैं ना कुछ खाता है ना कुछ बीदा इसने सामने आप कोई भी जीज रखेंगे यह नहीं घाये गाए रसूल अकरव ने कहा का ऐं मेरी दो उश्का सवा होता है यह मताहिफ है यह कोशिष है हमारी अर्सिते जब तक द्सकी रही जब तक नैजा नला आए यह नो समझे कोई के मताहिफ नहीं कलभा करगा की नाम 900 के मताहिफ है रसूल नहयु shocker कहा जीसे आज सवारी कर्ते की काहरी है तो हुसाइन कियामत हुई रसूल अतरण ने हुसाइन को दुलजना में बिठा लिए पहली मर्तबा कोई सवा दुलजना को पैठा हुसाइन को पित्मेनान से उसने बिठाया जैसे जैसे वो खरीब आ रहे थे तो वो अपने पैरों को प्हला पा जा रहा था ताकि सवार होने में हुसाइन को कोई तकलीम ना हो हैवान है दाहरां लेकिन हसास है जिसके खल्ब में हुसाइन के सवार होने का हिप्स नहीं जैसिया को सवारी के वक्त तकलीम ना होने पाए वही बुलजना है जो कर्मला के मैंगान में अपनी तरह से अपना तक से अतू बहा रहा था जब पहसूर कर रहा था मेरा सवा है अप पुष्टे परस्टे रबी की तरह फिर रहे वाला है एयज स्था भिजिली के सुरज थी और हुसाय सवारी के लिए गए बुर्जित भेख्वेश hats Hussain सवारी के लिए गहे अधेशmy समेता है सालमान भी मुझए साल मान ने मंध्जब देखा के हुसान सवारी के लिए। जो ही हुसान निख ले सालमान शहसाथ कोन है इसके दर्हाते पर आघ़ा अब बादे दुदुत उसलाम का ऐ दुफ्तर रसूल आपको बहुत मुबारव को यह दे। शेजादी ने बुजद दल्मान किमा आज की मुबारव दे। का आपका बेटा आज सवारी के लिए विखला। इस अंडाज में हुसेन ने बोड़ा चलाया है। सवार और सवारी की उल्पत आपत में दिखाई दे रही। अब बहुत खास मौका है आपके लिए उसकी खुशक्बरी देने के लिए साथिमाया। सेयदा ने सुना का तो मैं भी मुबारव को सल्मान ये मौका। लेकिन एक काम हमारा कर देना। सल्मान ने हाथों को जोड़कर कहा के हुक्म पर्माई का जब मेरा बेटा वापस आए तो कहना कि अम्मान याद दिया है। अब मुझसे मुलाकात के लिए आए। तो कहना कि आते आते अकेले नाएं। अपने साथ साथ जुलजना को भी दे करा तो मुला है। सल्मान पहुचे मजसे नभवी के सरी खड़े हुए थे हुसाइब के सावारिया तो सल्मान ने क capabilities को मानेlling तिया। यह हुक्म लिया है को जुलजना को भी साथ ले ट ng हुसाइन जुल्जनाको लिए हुए बैजु शरप मेदाफिल हुए जुल्जनां पहली मर्कबा इस मद्परा मेदाफिल हुए सिय्धा की निगाँ जुल्जनाक बड़ी और से जुल्जनाक को देखा एक गोशे थे अपनी अबा के दामन में उसके खाने के लिए कुछ रिजा लेकर आयो शेयदा है, उसकी अप्राने के झालने की अपने के आबा कि दामान को फैलाया दुल ज्वना के फाने उसकी रिजा को राठा तो अब तब कुछ भी नहीं खाया था, कुछ भी नहीं पिया था तो पहली गिजा दुल जना को साइदा के हाथों से नसीब कुई अब जो उसनी अपनी गिजा को तना गुल किया तो साइदा ने कहा इस दिन को याद रखना दुल जना आज तू भूकार से आफ़ा स्वाग, मैं ने तुझे सैराफ किया है, अब एक दिन आएगा, जब मेरा बेटा, भूक और प्याज किशितत के आलम में तुझे सवार होगा, नराए आदा में गिरा हुआ होगा, उस रोद मैं तुझे हवाज दूगी, मेरे बेटे को लाकर मेरी आभोस में छोड़ देना, अल्लाहरे जुलजना के सामने, तैयदाने मशाय में आशूर पड़े, अब आशूर का रोद मुदार हुआ, जहां जुलजना हुसैन की भूक पे आफ पर रो रहा था, घुर्ब जोत नहाई के उपर रो रहा था, हर करों से हुसैन पर हमले हो रहे थे, कि अतना में आवाज जुलजना वादे को फा करने का मौथा आया, उस परियादे स्यदा को क्या सुनना था, कि जुलजना होश स्यदा के खरीवा रहा था, अरे बार बेटी जी पुलाखाद हो रही थी, जुलजना की विगाहों में उस तमाम मसाइब का नफ्टा बना, परियाद करते हुए हुस कि खुर्बद परो रहा है, तब कायना स्वस्तेर करने वाली हट्पियों पर ये कैसा वक्ता दया है कि एट भादी की मूद नफ्याद करता है।